गुड इवनिंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आई होप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम इस वीडियो में जो वो क्या डिस्कस करने वाले हैं पहले मैं आपको वो बता देता हूँ। तो जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है NCERT exemplar solution chapter one real number और एक्सरसाइज 1.1। अगर आप 10th क्लास में हैं तो जो आप इस वीडियो को पूरा देखिए, आ, क्योंकि आपका जो एग्ज़ाम है मैं जो वो हिमाचल प्रदेश बोर्ड की बात कर रहा हूँ। वैसे NCERT अगर किसी दूसरे बोर्ड के भी एग्ज़ाम लगे हुए हैं तो भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं। आपको पता है कि आपके अगर चैप्टर का नाम जो वो रियल नंबर है, फर्स्ट एक्सरसाइज 1.1, अगर आप 10th क्लास में हैं तो जो आप इस वीडियो को पूरा देखिए। इस वीडियो में जो हम लोग कुछ एम सी क्यूज जो वो डिस्कस करने की कोशिश करेंगे, आ, मतलब कि डिस्कस करेंगे, डिटेल में डिस्कस करेंगे, काफ़ी कुछ आपको जानने को मिलेगा। आ, आपका जो एग्ज़ाम है, हिमाचल प्रदेश बोर्ड की बात कर रहा हूँ, एचपी बोर्ड की बात कर रहा हूँ, आपका जो टर्म वन का एग्ज़ाम जो वो स्टार्ट हो चुके हैं, तो 19 को आपका मैथ्स का एग्ज़ाम है। आ, आपका जो सिलेबस है वो है वन चैप्टर से सेवन चैप्टर तक। तो कोशिश करेंगे कि आ, पूरे सेवन चैप्टर वैसे तो आ, इसको कंप्लीट करना, डिटेल में पूरे एम सी क्यूज डिस्कस करना जो वो थोड़ा सा मुश्किल है, फिर भी कोशिश करेंगे कि आ, कल या परसों तक जो वो कंप्लीट हो जाए। ठीक है, तो इस वीडियो में जो वो अभी हम आ, ये जो वो मेरे पास जो वो यहाँ पे एक ऐप है जिसमें कि मुझे बहुत सारे एम सी क्यूज़ जो वो मिले, काफ़ी अच्छे अच्छे एम सी क्यूज़ हैं, तो इनको जब हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करें जिसमें मैथ्स पूछा जाता है या रीजनिंग पूछी जाती है तो भी आपके लिए जो वो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। आप एक बार वीडियो को पूरा देखिए, फिर जब आपको पता लग जाएगा अगर आपको कुछ सीखने को मिला है तो जो वो वीडियो को लाइक करिएगा लास्ट लास्ट में। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले यहाँ पे लिखा है choose the correct answer from the given four option in the following question. First question है, वैसे इसके सॉल्यूशन भी यहाँ पे देखिए नीचे दिया हुआ है, लेकिन हम सॉल्यूशन की जो वो यहाँ पे सॉल्यूशन को देखेंगे नहीं। मैं जो वो बिल्कुल बेसिक से बिल्कुल ऐसे समझ के चलूँगा कि आपको कुछ भी नहीं पता है। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे लिखा है for some integer m every even integer is of the form. ठीक है, ऐसे क्वेश्चन देखिए मैथ्स जैसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में मैथ्स आता है तो ऐसे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। हालांकि ऐसे क्वेश्चन जो वो बोर्ड के एग्जाम में जो वो बहुत कम आते हैं, लेकिन अगर आएंगे तो जो आप ऐसे उनको कर सकते हैं। ठीक है, देखिए इंटीजर एम लिखा है, मतलब कि इंटीजर आपको पता ही है इंटीजर क्या होते हैं, जीरो हो गया, जीरो के साइड हो गए पॉजिटिव इंटीजर, जीरो के लेफ्ट साइड, देखिए लेफ्ट और राइट आपको याद रखना है, लेफ्ट साइड वाला जो नंबर होगा वो छोटा नंबर होगा राइट साइड वाले नंबर से। ठीक है, ये जो वो सबसे इंपॉर्टेंट बात है आपको जो वो इंटीजर के बारे में याद रखनी है। ठीक है, लेफ्ट साइड वाला जो वो जैसे जीरो के लेफ्ट साइड जो वो नेगेटिव इंटीजर होंगे और जीरो के राइट साइड जो वो पॉजिटिव इंटीजर होंगे। ठीक है, आप सभी को पता है। और इंटीजर जो कि एक पूरा नंबर होता है, मतलब कि जैसे वन है फिर टू आएगा तो वन और टू के बीच में जो वो इंटीजर नहीं होंगे। वैसे तो वन और टू के बीच में भी इन्फाइनाइट नंबर है, ठीक है, लेकिन वो रैशनल नंबर है, ठीक है, डेसिमल में है वो नंबर, ठीक है, तो उनकी हम बात नहीं कर रहे हैं। इसने बोला इंटीजर, तो इंटीजर पूरे नंबर होते हैं। अब इसने बोला कि एवरी इवन इंटीजर, इवन की बात जब करेंगे तो इवन की जो डेफिनेशन होती है वो होती है कि as a number जो कि टू से डिवाइड हो जाए, ठीक है। तो अगर हम बोलें कि ज़ीरो इवन है कि ऑड है, ठीक है, अगर ऐसे ऐसे आपसे स्पेशल पूछा जाए कि जीरो को क्या बोल सकते हैं, तो जीरो को हम इवन बोल सकते हैं, क्योंकि इवन नंबर की डेफिनेशन है कि वो नंबर जो दो से डिवाइड हो जाए, तो जीरो भी तो दो से डिवाइड होगा, देखिए, ठीक है, टू को जीरो से मल्टीप्लाई करिए जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो इसलिए जो वो जीरो को भी हम लोग जो वो इवन नंबर में काउंट कर लेते हैं। लेकिन अब अगर आपको पूछे कि स्मॉलेस्ट इवन नंबर कौन सा है, तो आपने टू बोलना है, ठीक है। ये तो स्पेशल पूछा था कि जीरो क्या, जीरो को आप क्या बोल सकते हैं, जीरो तो न्यूट्रल है, ठीक है, जीरो भी एक स्पेशल नंबर है, होल नंबर है, ठीक है। तो टू है, टू के बाद फोर आएगा, सिक्स आएगा, एट आएगा, टेन आएगा, दो दो के डिफरेंस में जो बीच में इसने छोड़ दिए वो ऑड नंबर होंगे। अब देखिए ये जो सारे नंबर मैंने लिखे आगे जो वो ऐसे चलता जाएगा एक एक दो दो के डिफरेंस में, इस सारे नंबर जो वो टू से डिविजिबल है। तो एक डेफिनेशन तो इसकी ये होगी कि जो दो, दो, जो नंबर टू से डिविजिबल है, ठीक है, वो जो वो इवन नंबर होंगे। अगर मैं और बोलूँ कि जो टू के मल्टीपल हैं वो भी तो इवन नंबर है, ये भी सही बात है, टू के मल्टीपल भी इवन नंबर है। अगर मैं कुछ और तरीके से बोलूँ कि जिसके यूनिट प्लेस पे, जैसे यहाँ पे जीरो है फिर ट्वेल्व आएगा, तो यूनिट प्लेस हुआ वंस वाला प्लेस, तो यहाँ पे जो वो अगर zero two four six eight आएगा, zero two four six eight, अगर इन पाँच में से कोई एक नंबर होगा तो वो इवन नंबर होंगे। मैं तो ऐसे भी बोल सकता हूँ, जो बीच में बच गए one three five seven nine, ठीक है, जो बच गए अगर वो जो वो यूनिट प्लेस पे हो या वही हो तो वो जो वो ऑड नंबर होंगे, ठीक है। तो ऑड और इवन जो वो हमने बहुत अच्छे से समझ लिया। अब समझते हैं कि इसने क्वेश्चन में क्या पूछा था। देखिए इसने बोला कि सम इंटीजर एम, अब इसने बोला इंटीजर एम, इंटीजर मतलब कि कोई पूरा नंबर होगा, even integer is of the form. अब देखिए इसने इंटीजर बोला तो इंटीजर इसने एम तो नहीं हो सकता, क्योंकि इंटीजर जो वो देखिए एम बोला, इंटीजर तो वन भी होता है, इंटीजर टू भी होता है, थ्री भी होता है, तो इंटीजर में तो सॉरी इवन में तो थ्री और वन नहीं आते हैं, तो एम नहीं होने वाला। एम प्लस वन, एम को अगर मैं टू मानूँ, ठीक है, क्योंकि कोई भी एम जो वो कोई भी इंटीजर हो सकता है, ठीक है, इसने बोला एम प्लस वन, ठीक है। इसमें जो वो इवन इंटीजर अगर मैं टू में जो वो वन प्लस करूँ तो थ्री बन जाएगा, क्योंकि थ्री जो हमारा ऑड नंबर है तो ये भी गलत हो गया। आई होप आप समझ रहे होंगे। टू एम जो कि मैंने आपको पहले बता दिया, टू का मल्टीपल जो होंगे, ठीक है, वो जो मतलब किसी भी इंटीजर को टू से मल्टीप्लाई कर दो वो जो वो इवन बन जाएगा। तो टू मल्टीप्लाई बाई एम, जैसे टू से मैं किसी भी जैसे सेवन ले लिया मैंने तो फोर्टीन बना, फोर्टीन मतलब कि इवन बना देगा, zero two four six eight बन जाएगा यूनिट प्लेस पे, ठीक है। तो इसका मतलब है ए जो बिल्कुल सही होगा। टू एम प्लस वन, अगर देखिए टू एम प्लस वन की बात करें तो टू एम प्लस वन में प्लस वन हो रहा है, टू एम तो हमें पता है इवन नंबर बन रहा है, अगर इसमें वन प्लस करेंगे तो आपको पता है कि क्या हो जाएगा, ऑड नंबर बन जाएगा, क्योंकि दो दो का डिफरेंस है, एक छोड़ के जो वो ए इवन नंबर आता जाएगा, ठीक है। अगर मैं और जो वो एक डेफिनेशन निकाल दूँ इसकी इवन नंबर की, तो हम लोग ऐसे बोल सकते हैं कि जब टू से इसको डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर वन आएगा, तो ये सही बात है, रिमाइंडर जो वो वन आ जाता है इसमें। तो इसमें भी बहुत कुछ ऐसे ही लिखा होगा, ठीक है, हम इस पर नहीं जाने वाले हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी से रिलेटेड है शायद, for some integer q every odd number. तो ये हमने अभी डिस्कस कर लिया कि वो जो वो अब क्यू के बारे में पूछा है इसने, तो टू टू क्यू जो वो इवन होगा तो इसमें वन प्लस करेंगे तो ऑड हो जाएगा, ठीक है। तो आई होप आप समझ गए होंगे। तो इसका आंसर भी यहाँ पे लिखा होगा, देखिए टू क्यू प्लस वन, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है n square minus one, n square minus one is divisible by eight if n is, ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। इसने बोला कि ये जो यहाँ पे दिया है एन स्क्वायर, ठीक है, क्वाड्रेटिक में है और एक पॉलिनोमियल है जो भी है, ठीक है, इज़ डिविजिबल बाई एट, अगर ये जो वो एट से डिविजिबल है, इफ़ एन इज़, तो एन क्या होना चाहिए, ठीक है। अब फर्स्ट देखिए यहाँ पे इंटीजर है, तो एन जो वो कोई इंटीजर होगा क्या एट से डिविजिबल होगा, चेक करते हैं, ठीक है। अब देखिए ध्यान दीजिए यहाँ पे, अगर मैं यहाँ पे टू रखूँ या वन रख दूँ तो वन माइनस वन जो वो जीरो हो जाएगा और जीरो अपॉन एट जीरो ही रहेगा। अगर मैं यहाँ पे वन रखूँ, ठीक है, सॉरी वन तो रख दिया, टू रखते हैं। अगर मैं यहाँ पे टू रखूँ तो टू टू जो फोर, फोर माइनस वन जो वो थ्री हो जाएगा, थ्री अपॉन एट हो जाएगा, जो कि three upon eight is not divisible by eight, तो इसलिए जो वो ए भी नहीं होगा। नेक्स्ट बात करते हैं, इसका मतलब सीधा सा है कि इंटीजर नहीं होने वाला, ठीक है। ये क्या हो रहा है यहाँ पे, एक मिनट रुक जाइए, यस चलिए रेड लेते हैं। इंटीजर नहीं होने वाला, नेचुरल नंबर। देखिए इंटीजर पुट किया हमने, कौन सा पुट किया था, दो पुट कर लिया था, ठीक है, तो दो भी तो एक नेचुरल नंबर है, तो इसका मतलब नेचुरल नंबर भी नहीं होने वाला है यहाँ पे। देखिए इसमें डिविजिबल बाई एट, डिविजिबल होने का सीधा सा मतलब है कि रिमाइंडर जीरो आए, ठीक है, आपको बहुत अच्छे से पता होगा। ऑड नंबर लेते हैं, ऑड नंबर देखिए वन पुट किया था तो जीरो आया था, zero is divisible by eight, zero is the only number जो कि सभी नंबर से डिविजिबल हो जाएगा, ठीक है, और one is the factor of all number, ठीक है, वन जो वो सभी का फैक्टर होता है। नेक्स्ट है an even integer, sorry odd में चेक करते हैं, ऑड कोई और ऑड नंबर लेते हैं, जैसे थ्री ले लिया मैंने, हाँ तो थ्री का स्क्वायर माइनस वन, ठीक है, इस फॉर्म में मैं ऐसे लिख रहा हूँ इसको, थ्री थ्री या नाइन हो जाएगा, नाइन माइनस वन एट हो जाएगा, और eight is divisible by eight, yes, तो इसका मतलब ऑड नंबर पे जो सही बैठ रहा है। अगर मैं कोई ऑड नंबर और ले लूँ, जैसे जैसे आ, मैंने ले लिया कुछ, जैसे मैंने ले लिया ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन का स्क्वायर आपको पता होना चाहिए, ठीक है, ट्वेंटी वन का स्क्वायर होता है four four one minus one, तो हो जाएगा फोर फोर्टी, फोर फोर्टी हो जाएगा, क्योंकि एट के लिए जो हम लोग तीनों डिजिट चेक कर लेते हैं, चलिए चेक कर लेते हैं, वैसे भी अगर दो दो तो वैसे हो रहे हैं, हो ही रहे हैं लास्ट वाले, ठीक है, फिर भी एट से डिवाइड कर लेते हैं। एट फाइव जो होता है फोर्टी, तो फोर बच गया फिर से और फोर्टी फिर से आ गया, ठीक है, तो फोर्टी जो वो एट फाइव जो फिर से फोर्टी हो जाएगा, ठीक है, तो इसका मतलब four forty is divisible by eight, तो यहाँ पे जब वो कोई भी नंबर लिया हमने ऑड नंबर, तो जो वो डिविजिबल होगा, तो n is an odd number, ठीक है। तो अगले वाला चेक ही नहीं करना है, ठीक है, चेक क्यों नहीं करना है, क्योंकि इवन नंबर तो हमने दो पहले से ही चेक करके देख लिया है, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी डिटेल में लिखा हुआ है इस पर नहीं जाने वाले, ठीक है, मैंने आपको बता दिया, आई होप कि आपको समझ आ चुका होगा। नेक्स्ट चेक करते हैं, जो बीच में ऐसा क्वेश्चन होगा जो कि आपके सीधे बोर्ड में जो आ सकता है, मैं बीच में बताता रहूँगा। ये ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं जो कि आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में डायरेक्ट पूछे जाते हैं, हालांकि बोर्ड के एग्जाम में मुझे लगता है कि ऐसे क्वेश्चन बहुत कम आते हैं, लेकिन पैटर्न जो वो हर साल जो वो चेंज होता रहता है थोड़ा बहुत, तो हो सकता है यहाँ से भी कोई क्वेश्चन जो वो टपक टपक जाए, ठीक है। If the H C F of sixty five and one one seven is expressible in the form sixty five m minus one one seven then the value then the value क्या लिखा है आगे, अच्छा आगे लिखा है then the value of m, तो इसने एम की वैल्यू जो पूछी है, ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। आ, एक क्वेश्चन जो वो मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है, ठीक है। हालांकि मैंने जो वो क्वेश्चन पहले देखे नहीं है, मैंने सोचा कि इजी क्वेश्चन है, पर ये ईजी है, इसमें कोई ज़्यादा पहले कैलकुलेशन करने की ज़रूरत नहीं है वैसे, आ, क्योंकि आपको बताइए जब भी वीडियो बनानी होती है तो थोड़ा सा सर्च करना पड़ता है, या इसमें ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, सर्च करने वाली बात नहीं है, मैं आपको बिल्कुल रियलिटी बता रहा हूँ। तो इसमें जो वो देखिए एच सी एफ लिखा है, एच सी एफ बोला है sixty five and one one seven का, ठीक है, तो ये बोला है इस, इस फॉर्म में है, तो आपने एम की वैल्यू निकालनी है, तो इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं। आ, इसमें क्या करना है आपको, देखिए पहले तो एच सी एफ निकाल लेते हैं इसका। देखिए पहले तो H C F one one seven जो वो चेक करते हैं, पहले जाता भी है किसी से कि नहीं जाता है, ठीक है। तो वन वन सेवन को अगर मैं ध्यान से देखूँ, देखिए सिक्सटी फाइव तो आपको पता ही है कि थर्टीन फाइव जो सिक्सटी फाइव होता है, ठीक है। तो इसके जो फैक्टर आ गए थर्टीन एंड फाइव आ गए, ठीक है, आप सभी को बताएँ, ठीक है, और इसका फैक्टर मेरे ख्याल से नहीं होने वाला। वन वन सेवन की अगर मैं बात करूँ तो इसको चेक करेंगे, प्राइम नंबर तो नहीं है, प्राइम नंबर होगा तो इसके दो ही फैक्टर होंगे, एक वन होगा एक ये खुद होगा इटसेल्फ, ठीक है। अब इसको, इसको अगर मैं ध्यान से देखूँ तो टू से तो नहीं जाने वाला, क्योंकि लास्ट वाला डिजिट आपने जो वो डिविजिबिलिटी रूल्स वो बहुत अच्छे से पढ़े होंगे, ठीक है, ज़्यादा नहीं तो इलेवन तक तो पढ़े ही होंगे, ठीक है। आ, फिर भी चेक करते हैं, जैसे आ, इसका वंस प्लेस यूनिट प्लेस जो वो टू से डिविजिबल नहीं है, इसका मतलब है कि ये नंबर टू से तो नहीं जाएगा, थ्री से चेक करते हैं। तो आप बोलेंगे कि थ्री से डिवाइड करना पड़ेगा, नहीं, इसका भी डिविजिबिलिटी रूल्स है। क्या बोलता है, आ, सभी सम करिए सभी का, सभी डिजिट का, तो सात आठ नौ बन रहा है और nine is divisible by three, तो इसका मतलब थ्री से जाएगा, तो थ्री से जाएगा, इसका मतलब चेक करना पड़ेगा भाई, थ्री से, थ्री से जो वो किस थ्री से जाएगा मतलब, तो वन वन सेवन, तो आपको ये भी पता ही होगा मेरे ख्याल से कि थर्टीन को अगर मैं टेन से मल्टीप्लाई करूँ तो वन थर्टी आता है, वन थर्टी में से थर्टीन माइनस करूँ तो वन वन सेवन ही आएगा, इसका मतलब है थर्टीन नाइन जा जो वो वन वन सेवन होता है। हालांकि मुझे टेबल ये आता है, मैं जो वो ऐसे ही समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। थर्टीन नाइन जा जो वो आपको पता ही है कि वन वन सेवन होता है, ठीक है, लेकिन मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि अगर आपको टेबल नहीं आते हैं तो आप ऐसे समझ सकते हैं, जैसे आपको नहीं पता है कि थर्टी नाइन जा वन वन सेवन होता है तो आप ऐसे भी चेक कर सकते थे, ठीक है। तो थर्टी नाइन जो होता है इसका मतलब है कि इसके फैक्टर हो गए, एक तो थर्टीन हो गया और नाइन को मैंने थ्री थ्री में ब्रेक कर दिया, और दूसरे सिक्सटी फाइव के फैक्टर हो गए थर्टीन फाइव जा हो गया, ठीक है, कॉमन आ रहा है थर्टीन, इसका मतलब है कि थर्टीन, थर्टीन जो इसका एच सी एफ हो गया, ठीक है। अगर ये थर्टीन जो इसका एच सी एफ हो गया तो इसने बोला है कि इस फॉर्म में है, तो मैंने लिख दिया sixty five m minus one one seven equal to thirteen, ठीक है, बिल्कुल सही लिखा मैंने, इक्वेशन बना दी मैंने, क्योंकि इसने पहले से ही बोला है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन चल रहा हूँ मैं, ठीक है। अब अगर मैं इसको सॉल्व कर दूँ, यहाँ से एम की वैल्यू निकालूँ, तो पहले मैं सिक्सटी फाइव एम रखूँगा, फिर ये जो माइनस वाला है दूसरी साइड चला जाएगा, ये प्लस का हो जाएगा, प्लस का वन वन सेवन हो जाएगा। अब आपको दिख रहा है सीधा ही ये थर्टीन प्लस हो रहा है वन थर्टी बन जाएगा, जैसे कि मैंने आपको पहले बता दिया। अगर मैं यहाँ पे एम की वैल्यू निकालूँ यहाँ से, तो ये सिक्सटी फाइव यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है, डिवाइड हो जाएगा। आपको पता होना चाहिए कि वन थर्टी को अगर मैं सिक्सटी फाइव से डिवाइड करूँ तो ये जो टू मतलब कि सिक्सटी फाइव का डबल होता है वन थर्टी, तो सिक्सटी फाइव बन जाता है, sixty five and sixty five two जा वन थर्टी, तो M is equal to two.
एम का जो वैल्यू आ गया, एम की जो वैल्यू आई वो आ गई टू। आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे, फिर भी मैं प्रूफ आपको बताऊंगा। यहाँ पे भी इसके आंसर लिखे हुए हैं। तो यहाँ पे two is the two will be the right answer, two two two, yes देखिए यहाँ पे लिखा भी है two m equal to two. ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था वैसे। और नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए ये जो वीडियो होगी वो जो वो ट्वेंटी फाइव मिनट से ज़्यादा नहीं होने वाली, ठीक है। तो जितने क्वेश्चन हम लोग डिस्कस कर सकते हैं उतने ही करेंगे, बाकी नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट देखिए, the largest number which divides seventy and one twenty five leaving remainder five and eight. मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि ये जो आपके बोर्ड के एग्जाम में नहीं आने वाला ए वाला क्वेश्चन, ठीक है, बिल्कुल भी नहीं आने वाला है। इतना मतलब कि ये जो वो थोड़ा सा लेवल इसका नेक्स्ट लेवल का क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चन कॉम्पिटेटिव एग्जाम में बनते हैं, ऐसे क्वेश्चन बोर्ड के एग्जाम में जो वो पूछना जो वो उनके लिए जो वो खतरनाक हो सकता है, ठीक है, उनके लिए भी और बच्चों के लिए तो होगा ही, ठीक है। Largest number which divide seventy one twenty five leaving remainder, हालांकि ऐसे क्वेश्चन जो आप सिक्स क्लास से पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है, फिर भी जो वो 10th क्लास तक जो ऐसे क्वेश्चन मैंने जो वो बोर्ड के एग्जाम में जो वो नहीं देखे, ठीक है। हो सकता है सी बी एस ई जो वो कई बार ऐसे पूछती हो, लेकिन NCERT जो भी स्टेट बोर्ड के होते हैं, जैसे एच पी हमारा बोर्ड है, हिमाचल प्रदेश का एच पी बोस बोर्ड है, तो वहाँ पे जो मैंने ऐसा क्वेश्चन नहीं देखा। Largest number which divide seventy one twenty five leaving remainder five and eight respectively is, तो लार्जेस्ट नंबर पूछा है, तो इसको कैसे किया जाए, तो इसको कैसे किया जाए देखिए ध्यान से। सबसे पहले तो आप इसका जो कंसेप्ट है वो समझिए। जैसे मैंने बोला लार्जेस्ट नंबर, तो वैसे ही आपके दिमाग में जो वो आ जाना चाहिए, लार्जेस्ट का मतलब है हाईएस्ट, लार्जेस्ट मतलब हाईएस्ट, तो हाईएस्ट दोनों में कॉमन होना चाहिए, सी आ गया, फैक्टर होना चाहिए क्योंकि डिवाइड की बात है, एच सी एफ की बात हो रही है, ठीक है, एच सी एफ निकालना है। अब इसने बोला रिमाइंडर, देखिए सेवेंटी रिस्पेक्टिवल है तो सेवेंटी का फाइव रिमाइंडर और वन ट्वेंटी फाइव से करेंगे तो एट रिमाइंडर आना चाहिए। इसका मतलब है कि रिमाइंडर देखिए जब रिमाइंडर बचता है ना, इसका मतलब है कि इससे जो वो, हाँ, मतलब कि ये जो वो बच जाएगा, बच जाएगा, इसका मतलब इससे जो वो कम होगा। तो सेवेंटी में से फाइव फाइव माइनस कर दो तो ये कितना हो जाएगा, ये सिक्सटी फाइव हो जाएगा, ठीक है। वन ट्वेंटी फाइव से एट माइनस कर दो, हाँ ये कितना बनेगा, मेरे ख्याल से ये बन जाएगा फाइव एंड वन, ऊपर कितना था मेरे ख्याल से वन सेवनटीन था, तो वन सेवेंटी नहीं बन रहा है मेरे ख्याल से, तो वन सेवेंटी नहीं बनेगा, ठीक है। यहाँ पे बना सिक्सटी फाइव और यहाँ से माइनस किया तो ये बचेगा वन वन सेवन। तो इसका तो अभी हमने देखा कि थर्टीन जो इसका एच सी एफ है, तो थर्टीन से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा, इसमें क्या बड़ी बात है, ठीक है। लेकिन अगर आपको समझ नहीं आया तो जो आप इसकी प्रैक्टिस करिए, आपको जो तभी समझ आएगा। आप जो वो रिमाइंडर ऐसे क्वेश्चन की देखिए जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा आएगा, ठीक है। हालांकि बहुत सारे बच्चे ऐसे देखे मैंने कि वो जो प्रैक्टिस नहीं करते, वो सोचते हैं कि एक बार में, जैसे मैं भी कई बार जो पढ़ाता हूँ तो वो सोचते हैं कि एक बार समझा दिया तो आ गया समझ, नहीं, ऐसा नहीं होता है। आपको जो वो उसके ऊपर जो वो कम से कम पाँच छः क्वेश्चन की और प्रैक्टिस करनी है अगर आपने बोर्ड के एग्जाम में जाना है, ठीक है। क्यों? क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि आपने समझ तो आ गया होता है, लेकिन जब आप क्वेश्चन को देखते हैं तो वो भूल जाते हैं कि इसकी स्टार्टिंग कैसे करनी है, स्टार्ट कहाँ से करना है इसको पता तो होता है बीच में थोड़ा बहुत, क्योंकि आपने एक दो बार ही पढ़ा होता है, वो जो वो दो दिन के बाद निकल चुका होता है, थोड़ा सा एटी परसेंट जा चुका होता है दिमाग से, तो ये बात होती है। इसलिए जो वो इस पर जो वो प्रैक्टिस करना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी ऐसे ही क्वेश्चन है, बहुत सारे क्वेश्चन है।
कुछ ऐसा क्वेश्चन लेते हैं जो कि आपके बोर्ड के एग्जाम में ज़रूरी हो, जैसे रैशनल और इरेशनल से रिलेटेड है क्वेश्चन, तो इसको देखते हैं जरा क्या पूछा है। The product of non zero rational and an irrational. पहले तो देखते हैं रैशनल नंबर क्या होता है। देखिए रैशनल नंबर वो नंबर होते हैं जो कि पी अपॉन क्यू के रूप में लिखा जा सके और क्यू जो वो नॉट इक्वल टू जीरो होना चाहिए, ठीक है। इरेशनल होते हैं जो पी अपॉन क्यू के रूप में ना लिखा जा सके। इसका मतलब है कि अंडरूट के नीचे अगर नॉन परफेक्ट स्क्वायर हो, जैसे अंडरूट के नीचे अगर मैंने फाइव लिख दिया, ठीक है, तो ये जो वो नॉन परफेक्ट स्क्वायर हो गया, इरेशनल नंबर हो गया। जैसे अगर मैं बोलूँ अंडर टू, ये भी इरेशनल, सॉरी इरेशनल है। जैसे मैं बोलूँ अंडर थ्री, ये भी इरेशनल है। हालांकि इनकी जो पॉइंट में डेसिमल में वैल्यू है वो आपको पता होनी चाहिए अगर आप 10th क्लास में। वन पॉइंट फोर वन फोर, ठीक है, और अंडर थ्री की हो जाएगा one point seven three two one, आपको ट्वेल्थ क्लास तक वो पता होनी चाहिए। जैसे आपको पाई की वैल्यू जो वो पता होनी चाहिए, पाई की वैल्यू होती है थ्री पॉइंट वन फोर और one five nine two six five, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने जो वो नाइन या टेन डिजिट तक जो वो याद रख लिया है, आप भी ऐसे याद रख सकते हैं। तो इसने बोला एक product of non zero rational and irrational. देखिए नॉन जीरो का मतलब है कि वो जीरो नहीं होना चाहिए, सीधी ऐसी बात ही है। तो इसने एग्जांपल ले लिया, देखिए फाइव पॉइंट टू, ठीक है, जैसे यहाँ पे दिया है वैसे ही कोशिश करते हैं इसको जरा समझने की। इसने बोला इरेशनल नंबर से मल्टीप्लाई करना है। अब देखिए इरेशनल मतलब कि अंडरूट के नीचे पर नॉन परफेक्ट स्क्वायर होगा, तो जैसे यहाँ पे ले लिया इसने अंडरूट थ्री अपॉइंट टू, दोनों को मल्टीप्लाई किया तो इसने बोला कि क्या होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या होगा, टू टू जो फोर होगा। जब बीच में देखिए फ्रैक्शन फ्रैक्शन को मल्टीप्लाई करते हैं तो बीच में मल्टीप्लाई होता है तो ऊपर ऊपर न्यूमरेटर को न्यूमरेटर के साथ, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर के साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये बन गया five under three upon four. ये जो वो आल्सो इरेशनल आ रहा है, मतलब ये भी इरेशनल आ रहा है। तो याद रखिए रैशनल और इरेशनल को मल्टीप्लाई करेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे, ठीक है। तो ये जो वो ऑलवेज इरेशनल ही आएगा, ठीक है। चाहे तो आप, अच्छा यहाँ पे लिखा तो है वैसे भी आंसर, ठीक है। चलिए कुछ और क्वेश्चन देखें जो आपके एग्जाम के लिए जो इंपॉर्टेंट बन सकता है। हाँ, एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है जो कि आपको पेपर में बनता है, डेसिमल एक्सपेंशन पूछा है। अब डेसिमल एक्सपेंशन पूछा है, इसका मतलब है कि आपने डिवाइड नहीं करना है, आपने जो इसका क्वेश्चन बताना है कि आ, मतलब कि कैसे होगा, रिपीट हो, होगा आ, या ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। आपने जो सात और अशांत के बारे में पढ़ा होगा, ठीक है, आ, तो वही आपने ऐसे बताना है कि कितने रैशनल नंबर टर्मिनेट हो जाएगा या टर्मिनेट नहीं होगा, मतलब कि इसने बोला टर्मिनेट हो जाएगा ये, लेकिन आफ्टर पूछा है, मतलब कि कितने प्लेस के बाद टर्मिनेट हो जाएगा। ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन इसने पूछा। तो इसका जो कंसेप्ट है ना वो बड़ा मज़ेदार है। हालांकि आपको जो वो पता होना चाहिए कि आपको जो वो ये क्वेश्चन नहीं पूछेगा, बिल्कुल भी नहीं पूछेगा, मैं बोलता हूँ। हाँ, आपको जो वो सिर्फ इतना पूछेगा कि आप चेक करिए कि टर्मिनेट है कि नॉन टर्मिनेट है, जो भी है, ठीक है, रिपीट होता है या कितने डेसिमल एक्सपेंशन मतलब कैसा है इसका, वो पूछेगा, ठीक है। आपने जो वो क्या करना होता है, आपने जो वो इसको चेक करना होता है कि फाइव की पावर में एम या टू की पावर में एन, मतलब कि एम और एन जो वो कितने आ रहे हैं, या तो जीरो आना चाहिए या तो जो मर्जी आ जाए बस आना चाहिए, या जीरो आ जाए तो भी चल पड़ेगा, मतलब कुछ भी ना आए तो भी चल पड़ेगा। लेकिन फाइव और टू के अलावा कुछ आए तो जो वो ये जो वो मतलब कि ये नॉन टर्मिनेट हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए चेक करते हैं इसको ज़रा। तो अच्छा यहाँ पे ऐसा करते हैं कि यहाँ पे ही देखते हैं ज़रा, क्योंकि क्यों टाइम वेस्ट करना। तो यहाँ पे देखिए टाइम ट्वेल्व फिफ्टी के जो इसने प्राइम फैक्टर निकाल लिए, पाँच जो वो चार बार आ गया और दो एक बार आया। अब ये तो आपको पता है कि ये जो वो टर्मिनेट हो, हो, हो जाता है, ठीक है, वो जो किसने बोला था टर्मिनेट हो जाएगा, लेकिन इसमें चेक करना था कितने डिजिट के बाद टर्मिनेट होगा। टर्मिनेट का सीधा सा मतलब है कि रिमाइंडर जीरो, कितने डेसिमल के कितने डिजिट आपने लिए, फिर जो वो रिमाइंडर जीरो आया, सीधा सा मतलब टर्मिनेट का ये है, ठीक है। तो यहाँ पे जो वो ए आ गया, तो फाइव की पावर में फोर आया, टू की पावर में वन आया, इसका मतलब है कि ये जो वो टर्मिनेटिंग है, क्योंकि पाँच और दो की पावर में आ रहा है, ठीक है, और नहीं आ रहा है। अगर सेवन आ जाता, थ्री आ जाता, तो जो वो नॉन टर्मिनेट ये हो जाता, ठीक है। अब देखिए क्या करना होता है यहाँ पे, यहाँ पे आपको पता ही है कि जब जब जैसे मैं सेवन अपॉइंट टेन लिखूँ तो मैं इसको जो वो जीरो पॉइंट सेवन लिख सकता हूँ, मतलब कि एक डिजिट के बाद खत्म हो गया है, ठीक है। मतलब कि हमने नीचे जो वो क्या बनाना है, वन के आगे जितनी जीरो आ सकती है उतनी बनानी है, ठीक है। तो फाइव जब तभी जो वो इसने ऐसा किया, क्या किया कि इसने क्या किया कि यहाँ पे टू की जगह, क्योंकि टू से मल्टीप्लाई करेंगे तब तो बारह पचास आ जाएगा, देखिए इसने क्या किया कि टू को टू की पावर में जो वो मतलब कि दो जो वो हमने कितने लेने पड़े और नीचे जो वो दो जो वो हमें तीन और लेना पड़े इसके साथ, तो इसके साथ तीन और चिपका दिए। अब अपनी मर्जी से तो कर नहीं सकते, तो इसने क्या किया नीचे भी चिपका दिया और ऊपर भी चिपका दिया, ठीक है, मतलब कि डिवाइड भी किया मल्टीप्लाई किया, सीधी सी बात यही है। अब यहाँ पे जो वो देखिए बन चुका है फाइव की पावर फोर एंड टू की पावर फोर, जो कि आपको पता है कि फाइव टू जो टेन होता है और टेन की पावर फोर आ गया, और टेन की पावर फोर का मतलब है वन के बाद चार जीरो, जैसे पावर में लिखते हैं ना, जैसे मैं लिख दूँ टेन की पावर हंड्रेड जीरो, तो सॉरी हाँ टेन की पावर हंड्रेड, तो इसका मतलब जो वो टेन के आगे हंड्रेड नहीं है, नो बिल्कुल भी नहीं, यहाँ पे बच्चे गलती करते हैं, वन के आगे हंड्रेड जीरो जो इसका मतलब होता है। क्यों? क्योंकि टेन की पावर वन जो वो टेन ही होता है, टेन की पावर टू जो वो आपको पता है टेन टेन जो हंड्रेड होता है, तो वन के आगे दो जीरो, टेन के आगे दो जीरो लगाई तो टेन की पावर थ्री हो जाएगा, ठीक है। आ, तो ये तो बन गया टेन थाउजेंड, ठीक है, लेकिन ये जो ऊपर हमने चिपका दिया था इसको टू रेज पावर थ्री, ठीक है, तो ये हो गया एट, तो इसको एट से मल्टीप्लाई करेंगे फिर चेक कर लेंगे, फिर जो यहाँ पे जो भी आंसर आएगा, फिर जो क्योंकि नीचे चार जीरो है तो लेफ्ट साइड से जो चार डिजिट काउंट करके जो आप डेसिमल लगा सकते हैं, ठीक है। ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था वैसे, दो तीन मिनट बचे हैं, चेक करते हैं ज़रा और क्वेश्चन देखिए, ये आपको यूक्लिड डिवीजन लेमा एल्गोरिदम ये पता होना चाहिए। डिवाइडेंट जो वो जब भी हम चेक करते हैं डिवाइड को, तो ये जो वो डिवाइजर क्वोशेंट और रिमाइंडर, डिवाइजर और क्वोशेंट को मल्टीप्लाई करके और उसमें रिमाइंडर प्लस करके जो वो डिवाइडेंट हमारा बन जाता है, सीधी सी बात ये है, ठीक है। तो ये आपको आपका फर्स्ट ही क्वेश्चन मेरे ख्याल से ऐसा होने वाला है अगर आप 10th क्लास में हैं, ठीक है। और क्वेश्चन देखते हैं इससे रिलेटेड, बहुत सारे ऐसे यहाँ पे क्वेश्चन है जो कि आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट है कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए। हालांकि बोर्ड के एग्जाम के लिए मुझे नहीं लगा यहाँ पे कोई ऐसा क्वेश्चन होगा। कंपोजिट नंबर की बात हो रही है यहाँ पे, देखिए कंपोजिट नंबर जब वो नंबर होते हैं जो जिसके दो से ज़्यादा फैक्टर हो जाए, ठीक है। जैसे सब सबसे स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर आपको पता होना चाहिए फोर है, फिर जो वो सिक्स है, फिर जो वो नाइन है, सॉरी एट छोड़ दिया, एट भी है, ठीक है, फिर टेन हो जाएगा, ऐसे कंपोजिट नंबर है। तो नेक्स्ट, हाँ एक और बात पता होनी चाहिए जो कि वेरी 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 इंपॉर्टेंट है और मुझे लगता है यहाँ से क्वेश्चन पक्का बनेगा, यहाँ से आपके एग्जाम में पक्का क्वेश्चन बनता है। एच सी एफ जो वो कभी भी दो नंबर का जो भी निकालेंगे और अगर मैं उसको एल सी एम जो वो उसी उन्हीं दो नंबर का मल्टीप्लाई करूँ तो उसका जो प्रोडक्ट आएगा वो जो वो, उन्हीं दो नंबरों के प्रोडक्ट के इक्वल आएगा। वेरी इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है, तो ये आपको याद रखनी है। इसका सीधा मतलब यही हुआ कि अगर आपको इन दो नंबरों में से कोई एक नंबर नहीं दिया है तो वो जो वो इस इक्वेशन से निकल जाएगा, इस फार्मूले से निकल जाएगा। अगर आपने एलसीएम निकाल लिया है दो नंबरों का, दो नंबर भी गिवन है, एचसीएफ निकल जाएगा। अगर आपने एचसीएफ दिया है, एलसीएम निकल जाएगा। तो सीधी ऐसी बात यही है यहाँ पे और वेरी इंपॉर्टेंट है। फिर से बता देता हूँ, अगर आप दो नंबर है जैसे थ्री और फाइव है, तो मुझे पता है इसका जो एलसीएम क्या होने वाला है, फिफ्टीन होने वाला है, ठीक है। तो मैं जो वो एचसीएफ निकाल सकता हूँ किस फार्मूले से, इस फार्मूले से, क्योंकि मुझे पता है कि अगर मैं यहाँ पे फिफ्टीन, देखिए इसको कर लेते हैं, कर लेते हैं, क्या प्रॉब्लम है, थ्री और फाइव का, तो थ्री फाइव जो होता है फिफ्टीन, ठीक है, जो कि मैंने यहाँ पर प्रोडक्ट कर लिया एक साइड। इसने बोला H C F, sorry H C F तो निकालना है, तो एच सी एफ मैंने वैसे ही रखा और मल्टीप्लाई करना है L C M, L C M three five जब फिफ्टीन होता है, ठीक है, एच सी एफ निकलेगा तो ये फिफ्टीन जाएगा यहाँ पे, फिफ्टीन अपॉन फिफ्टीन हो जाएगा, कट जाएगा, वन बचेगा, ठीक है। तो यहाँ पे वन ही हो रहा है क्योंकि थ्री और फाइव में तो कॉमन कुछ नहीं है, कुछ नहीं होता है तो कॉमन फिर वन होता है, ठीक है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर वो इसका वन है। तो ऐसे जब आप निकाल सकते हैं। तो मेरे ख्याल से ये क्या हो गया, कहाँ से आ गया, ये वन पॉइंट थ्री से आ गया, ठीक है, मतलब कि एक्सरसाइज वाइज जो क्वेश्चन दिए हैं काफ़ी अच्छे से, बहुत सारे और भी क्वेश्चन है। मेरे ख्याल से हमारा टाइम हो चुका है, ट्वेंटी फाइव मिनट्स हो चुके हैं। तो अच्छा, यहाँ पे जो एक टेबल जैसा मुझे दिखाई दे रहा है, आ, इसमें क्या बोला है, डिविजिबिलिटी टेस्ट है मेरे ख्याल से यहाँ पे। तो ये डिविजिबिलिटी टेस्ट जो वो मेरे ख्याल है तो नहीं आपको, लेकिन ये पता होना चाहिए आपको। आ, तो चलिए नेक्स्ट पार्ट में जो वो और हम mcqs की डिस्कस करेंगे। ये तो फर्स्ट चैप्टर से हुआ, लेकिन अभी भी जो वो बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि फर्स्ट चैप्टर से छूट जाते हैं। आ, फिर भी हम लोग जो नेक्स्ट पार्ट में आ, कुछ और जो वो क्वेश्चन डिस्कस करने की कोशिश करेंगे जो कि आपके एग्जाम के लिए और कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए ज़रूरी हो सकते हैं। Thank you and have a nice good night.